क्या क्या चीज़ होती है, देखिए। क्रिया क्या है? वाक्य को पूर्ण बनाती है। अभी इससे पहले हमने संज्ञा और सर्वनाम और विशेषण किए हैं, ठीक है? जिससे काम का करना या होना पाया जाता है, वो क्या होगी? ठीक है, वो हमें क्या बत, कौन बताता है? वो हमें बताता है क्रिया। ओके? तो आपको जो है ये ध्यान रखना है कि जिससे काम का होना या करना समझा जाए उसे क्रिया कहते हैं। ठीक है, हम जो भी एक्शन करते हैं वो क्या कहलाता है? क्रिया। ठीक है, जैसे लड़का मन से पढ़ता है तो पढ़ता है क्या है? क्रिया है। फिर परीक्षा पास करता है, पास करता है क्या है? क्रिया है। ठीक है, इसमें देखिए पढ़ता है और पास करता है, ये क्या है? क्रिया है। ठीक है, तो क्रिया क्या है? जो जिससे हमें ये पता लगता है कि कोई काम हो हो गया है या होगा, ठीक है, वो क्या है? क्रिया है। ओके, नेक्स्ट देखिए, क्रिया का सामान्य रूप ना अंत वाला होता है। ठीक है, जो क्रिया होती है ना बेटा, उसमें क्या होता है, लास्ट में ना ना लगा होता है मोस्टली। ठीक है, जैसे सामान्य रूप, ठीक है, इसे मूल रूप भी कहते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, जैसे यहाँ पे है ना खा, खा से क्या बना? खाना, पीछे ना लग गया। पढ़, पढ़ से क्या बना? ना, पढ़ना। सुन, सुन से क्या बना? ना, सुनना। ठीक है, तो ये जो मूल रूप होता है, ठीक है, ये क्या है? खा, पढ़, सुन, ये क्या है? मूल रूप है। ये क्रिया कब बनती है? जब इनके पीछे क्या लग गया? ना। ठीक है, तो ये क्या है? सामान्य है, मतलब मोस्टली, सामान्य मतलब मोस्टली जो है क्रिया क्या होती है? अंत में ना लगा होता है। ठीक है, यदि किसी काम या व्यापार का बोध ना हो तो ना अंत वाले शब्द क्रिया नहीं कहला सकते। ठीक है, वो ना वाले शब्द तभी क्रिया कहलाएँगे अगर कोई काम हुआ है। जैसे खाना, पढ़ना, वो काम है ना। अगर यहाँ पे है सोना, अब इसमें भी पीछे ना लगा हुआ है, पर ये क्या क्रिया है?
सोना क्रिया है? नहीं, ठीक है, क्योंकि ये क्या है, एक धातु है, ठीक है, ये एक मटेरियल है जिससे हम ज्वेलरी बनाते हैं, ठीक है। वह व्यक्ति एक आँख से काना है, ठीक है। अब काना, काना भी तो जो है ना लगा हुआ है पीछे, लेकिन ये भी क्रिया नहीं है, क्योंकि काना का मतलब क्या होता है, जिसकी एक आँख काम नहीं करती है, जिसकी एक आँख नहीं होती है, उसे बोलते हैं हम काना, ठीक है। तो ये क्या है, विशेषण है। उसका दाना बड़ा ही पुष्ट है, दाना, अब दाना कोई क्रिया है, कोई काम होता है दाना? नहीं ना, तो ये ना लगा हुआ है लेकिन तो भी ये संज्ञा है, क्रिया नहीं है। तो ठीक है, आपने ये नहीं कहना कि मैम आपने कहा था कि जिन शब्दों के पीछे ना लगा हुआ है वो क्रिया है, ठीक है। तो समझ गए कि कौन से शब्द जिनके पीछे ना लगा है क्रिया है, जिनसे पता लगता है कि काम हुआ है या होगा, ठीक है, जिसमें काम होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, क्रिया का साधारण रूप क्रियार्थक संज्ञा का काम भी करता है, ठीक है। अब इसमें जो है संज्ञा भी होती है, क्रियार्थक संज्ञा बोलते हैं इसको, ठीक है। सुबह के टहलना, टहल जो है संज्ञा है, टहलना क्या बन गया, क्रियार्थक संज्ञा, ठीक है। अब है क्रिया के प्रकार। अब यहाँ पर क्रिया के प्रकार हैं दो तरह के हैं, एक तो कर्म के आधार पर, ठीक है, और एक क्या है अन्य प्रकार, ठीक है। जो कर्म के आधार पर ना, इसे हम मुख्यतः क्रिया के प्रकार भी कह सकते हैं और हम ये भी कह सकते हैं कर्म के आधार पर, ठीक है, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद, ओके। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं, सकर्मक और अकर्मक, क्योंकि इसमें कर्म देखो दोनों में कर्म कर्म आ रहा है ना, इसलिए ये कर्म के आधार पर है, ठीक है, क्योंकि दोनों में क, कर्म इसमें भी और इसमें भी आ रहा है, इसलिए ये क्या है, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद हैं, ठीक है, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, ओके। सबसे पहले हम करेंगे सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया देखो बच्चे नाम से ही पता लग रहा है ना, सकर्म मतलब कर्म के साथ साथ, ठीक है। अब इसमें क्या होगा बेटा, जिस क्रिया का फल कर्ता पर ना पड़कर कर्म पर पड़े, ठीक है, उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं, ट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है। अतएव यह आवश्यक है कि वाक्य की क्रिया अप, अपने साथ कर्म लाए। यदि क्रिया अपने साथ कर्म नहीं लाती है तो वह अकर्मक ही कहलाएगी। अब देखिए मैं एग्जाम्पल के साथ आपको बताती हूँ कि कर्म क्या होता है। अब देखो बेटा, अगर ना सिम, सिंपली मैं कहूँ ना अभी कि मैं पढ़ा रही हूँ, ठीक है, तो इसमें क्या है, जो काम करता है ना जो काम करता है, अभी सबसे पहले हम दो जो है चीजें सीखेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कर्ता, ठीक है। दो दो चीजें आपने ध्यान रखनी है। पहला क्या ध्यान रखना है हमें? कर्ता, ठीक है। एक होता है कर्ता। कर्ता क्या होता है बेटा? कर्ता क्या होता है? जो काम को करता है ना, उसे हम कहते हैं कर्ता, ठीक है। जो कार्य करता है उसे हम क्या कहते हैं? कर्ता कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है, कर्ता के बाद एक चीज और आती है, कर्म। ये क्या हो रहा है? एक चीज और क्या आती है? कर्म, ठीक है। एक होता है कर्ता, एक और दूसरा क्या होता है? कर्म। जो काम को करता है, देखो काम को करना, ठीक है। अभी जैसे बोलना, बोलना एक काम है, कौन कर रहा है अभी? मैं कर रही हूँ ना, आप लोग तो नहीं कर रहे, तो मैं क्या हूँ? कर्ता, ठीक है। लिखना, लिखना भी एक काम है। कुछ बच्चे आप में से लिख रहे हैं, वो क्या है? लिखने, अगर होगा कि कौन लिख रहा है, तो इसमें कर्ता कौन है? लिखने वाला, मतलब कि आप, ठीक है। कर्ता कौन, कौन होता है? जो काम को कर रहा होता है, ठीक है। जो किसी भी काम को करने वाला होता है ना, उसे हम कहते हैं कर्ता, ठीक है। कर्ता समझ आ गया? कर्ता क्या होता है सबको? जिसे नहीं समझ आया वो हैंड रेज कर सकता है अभी, ठीक है। फिर दूसरा आता है कर्म। दूसरा क्या आता है? कर्म। कर्म क्या होता है बेटा? जिसके द्वारा हम काम कर रहे होते हैं, ठीक है। कर्म क्या होता है कि कर्ता ना कर्म की हेल्प से काम कर रहा होता है। अगर मैं कहूं आप लिख रहे हो, ठीक है, आप कर्ता तो बन गए, लेकिन अगर मैं कहूं कि आप पेंसिल से लिख रहे हो, तो वो जो पेंसिल है, ठीक है, वो क्या है? आपकी कर्म है, ठीक है। क्योंकि अगर पेंसिल नहीं होगी तो क्रिया भी नहीं होगी, है ना। अगर पेंसिल नहीं है तो लिख, लिखना भी नहीं होगा, है ना। अगर मैं कहूं कि मैं बैठी हूं, तो वो क्या है? अकर्मक क्रिया, क्योंकि इस शब्द में जो है कर्म नहीं है। अगर मैं कहूं कि मैं कुर्सी पर बैठी हूं, ठीक है, जो मेरी क्रिया है वो कहां पर हो रही है? कुर्सी के साथ हो रही है, तो कुर्सी क्या बन जाएगी? कर्म बन जाएगी, ठीक है। इसी तरह से आप पेंसिल से लिख रहे हो, ठीक है, तो आपका जो क्रिया है वो किसके साथ हो रही है? पेंसिल के साथ हो रही है ना, तो वो क्या है? कर्म, ठीक है। मैं लैपटॉप से पढ़ा रही हूँ, तो जो मेरा लैपटॉप है, ठीक है, वो इस वाक्य में क्या बन गया? कर्म।
ठीक है? क्लियर है? सबको कर्म समझ आ गया? ठीक है? तो अब आपको ये ध्यान रखना है कि जहाँ पर ना बेटा कर्म नहीं है, ठीक है? क्रिया अपने साथ कर्म नहीं लाती तो वहाँ पर अकर्मक क्रिया है, जहाँ पर कर्म है, वहाँ पर सकर्मक क्रिया है। ठीक है? सकर्मक क्रिया कहाँ पे है? जहाँ पर क्रिया, कर्म है। स मतलब क्या है? साथ। ठीक है? कर्म का मतलब साथ कर्म। जहाँ पर कर्म होगा जिस वाक्य में, वो सकर्मक क्रिया, और जहाँ पर क्रिया कर्म नहीं होगा, वो होगी हमारी अकर्मक क्रिया। क्लियर है सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया? अब देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल है, प्रवर अनु पढ़ता है। तो यहाँ पर पढ़ता है, सिर्फ़ क्रिया बताई गई है, क्या पढ़ता है, किससे पढ़ता है, नहीं बताया गया। तो ये कर्म नहीं है तो ये कौन सी है? अकर्मक क्रिया। ठीक है, जहाँ पर कर्म नहीं है, वो हमारी क्या होगी? ये क्या होगी? कर्म वहीन है तो ये क्या है हमारा? अकर्मक क्रिया है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट प्रवण अनु पुस्तक पढ़ता है। अब यहाँ पे कर्म दिया हुआ है ना कि क्या पढ़ रहा है वो? पुस्तक। तो जहाँ पर कर्म है वहाँ पर क्या होगी? सकर्मक क्रिया। ठीक है, क्लियर है? जहाँ पर कर्म होगा वहाँ पर होगी सकर्मक क्रिया, और जहाँ पर कर्म नहीं होगा वहाँ होगा अकर्मक क्रिया। ठीक है, जैसे उल्लू दिन भर सोता है, ठीक है, इसमें कर, कर्म नहीं ना दिया। अगर हम कहते हैं कि उल्लू दिन भर पेड़ पर सोता है तो कर्म होता है पेड़। ठीक है, तो ये सकर्मक क्रिया बन बन जाती। अभी यहाँ पर सिर्फ़ ये लिखा है कि उल्लू दिन भर सोता है, तो ये क्या है? अकर्मक क्रिया। ठीक है, क्लियर है बेटा दोनों सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया में अगर किसी को डाउट है तो हैंड रेज कर सकते हो। No doubt? Yes Pritam.
सकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया में।
बेटा देखो, जहाँ पर सकर्मक क्रिया कहाँ पे होगी प्रीतम? जहाँ पर कर्म होगा वहाँ सकर्मक क्रिया होगी, ठीक है, और जहाँ कर्म नहीं होगा वहाँ अकर्मक क्रिया होगी। ठीक है,
Okay ma'am. Okay.
यस, और किसी को डाउट? अन्य क्रियाएं, ठीक है, अन्य क्रियाओं में सबसे पहले अब आता है पूर्वकालिक क्रिया। ठीक है बेटा, पूर्वकालिक, पूर्व का मतलब क्या होता है? पहले। ठीक है, पूर्व का मतलब क्या होता है? पहले। ठीक है, पहले। जो क्रिया पूर्वकालिक, कालिक मतलब क्या होता है? समय। काल का मतलब हमने पढ़ा था ना, समय। ठीक है, तो काल से ही बना है ये कालिक। ठीक है, पूर्वकालिक क्रिया क्या होगी? जो क्रिया पहले समय में हो चुकी है। ठीक है, जब कोई कर्ता एक क्रिया समाप्त करके दूसरी क्रिया करता है तब पहली क्रिया क्या है? पूर्वकालिक बन जाती है। ठीक है, जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल है, चोर उठ भागा। अब देखो बेटा, पहली क्रिया क्या हुई? उठ। ठीक है, जो उसका उठना है वो क्या है? पहली क्रिया है, फिर वो भागा है। ठीक है, तो ये पहली क्रिया कौन सी है? उठना। तो ये उठ क्या बन गई? पूर्वकालिक क्रिया। ठीक है, अब वह खाकर सोता है। ठीक है, पहले खाया ये भी क्रिया है, फिर सोता है, सोया ये भी क्रिया है। ठीक है, तो पहले वाली क्रिया कौन सी है? खाने, खाता है ना पहले, तो ये जो खाकर है ये क्या बन जाएगी हमारी? पूर्वकालिक क्रिया। समझ आ गया पूर्वकालिक क्रिया क्या है? जब दो क्रियाएं किए करते हैं ना एक साथ, तो जो पहले वाली क्रिया है उसे हम क्या कहते हैं? पूर्वकालिक क्रिया। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हमारा सेकंड नंबर पे संयुक्त क्रिया। संयुक्त का मतलब क्या होता है? जोड़ना। ठीक है, संयुक्त का मतलब होता है जोड़ना। जो क्रिया दो या दो से अधिक धातुओं के योग से बनकर नया अर्थ देती है, यानी किसी एक ही क्रिया का काम करती है, उसे क्या कहते हैं? संयुक्त क्रिया। ठीक है, जैसे उसने खा लिया, खा प्लस लेना। ठीक है, खाना भी जो है क्रिया है और लेना भी एक क्रिया है। ठीक है, तुमने उसे दे दिया, देना भी क्रिया है। ठीक है, दिया जो है दे देना, ठीक है, वो क्या है? दो क्रियाएं हैं। तो जब यहाँ पर जो है दो या दो से अधिक धातु, ठीक है, अब खा के साथ ना नहीं ना लगा हुआ, अगर खा ना बन होता तो ये क्रिया बन जाती ना, है ना। तो मैंने ऊपर सबसे पहले हमने करा था ना कि खा क्या है? धातु है, अगर इसके साथ ना लगा दिया जाए तो ये क्या है? क्रिया बन जाएगी। इसी तरह से दे क्या है? धातु है, इसके साथ ना लगा देंगे, देना क्या बन जाएगी? क्रिया। तो अब यहाँ पर क्या है इसकी डेफिनेशन में? दो या दो से अधिक धातुओं के। अब यहाँ पे धातुएं ही है ना, खा भी और लिया भी, दे भी और दिया भी, दोनों धातुएं हैं। तो जब दो या दो से अधिक धातुएं होंगी वहां पर होगा संयुक्त क्रिया। क्लियर है?
यस पुलकित। हाँ जी बेटा पुलकित।
धातु क्या होता है?
बेटा जैसे कोई भी काम है ना, जैसे पढ़, लिख, ठीक है, पढ़, लिख, चल, जब तक इसके साथ ना नहीं ना लगता ये धातु है, जब ना लग जाता है तो क्रिया बन जाती है।
धातु मतलब कोई लोहा है, कॉपर है, धातु।
जैसे पढ़ ना, पढ़ना क्या बन गया? क्रिया। तो जो क्रिया का मूल रूप है उसे हम क्या कहते हैं? धातु। लिखना, लिखना क्या है? क्रिया है। क्रिया का मूल रूप किससे बना लिखना? लिख से। तो क्रिया का मूल रूप है वो धातु कहलाता है। क्लियर है पुलकित? यस। चलें अब आगे। नेक्स्ट है हमारी बेटा नाम धातु क्रिया, ठीक है। क्रिया को छोड़कर, ठीक है, दूसरे शब्दों से, किन किन दूसरे शब्दों से? संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से जो धातु बनते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? नाम धातु क्रिया, ठीक है। धातु ही बनेगी किन किन से? संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से। जैसे पुलिस चोर को लतियाने थाने ले गया, सॉरी लतियाते, ठीक है, तो लतियाते जो है वो क्या है? धातु है लतियाना, ठीक है। वे दोनों बतियाते चले जा रहे थे, बतियाना। मेहमान के लिए जरा चाय गरमा देना, गरमाना, तो ये क्या है? ये क्या है? जो संज्ञा, सर्वनाम।
पूरा वीडियो देखने के लिए और लेटेस्ट एग्जाम अपडेट्स जानने के लिए डाउनलोड करें Career Defence School का एंड्रॉयड ऐप।